मार्च 2023 की पहली ये तारीख थी जब गुलजार चानी आड़े ने अपने यूट्यूब चैनल और इंस्टागराम अकाउंट पे अपने नई प्रोजेक्ट की एक जलक देखाई थी जिसका नाम बताया गया माफियो सो यानि के किसे माफिया गैंग का मेंबर और जो या जलक थी इस तो न्यू बेरा लागया था कि या एपी या एल्बम हो सक है और फिर इसके बाद 12 मार्च ने इस प्रोजेक्ट की एक और जलक दखाई गई जिसमें न्यू बेरा लागया कि यो प्रोजेक्ट गुलजार के करियर की कानी दखावे है कि उसने कित्त दूओ के के कुछ करया है और चयार गाना के नाम और उनके म्यूजिक प्रोडूसर के नाम भी रिवील करे गए और साथ मैं पहले गाने की रिलीजिंग डेट भी अनाउंस कर दी गई इन चयार गाना में पहला गाना है कि लेम जिसमें पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री म खूब सारा काम करे ओड म्यूजिक प्रोडूसर दा किड ने म्यूजिक दिया है जिसने सिद्धु मुस्याले के भी कई गाणिया में म्यूजिक दिया है और गुलजार के पैनावे ने देखका है और म्यूजिक प्रोडूसर ने देखका है इस गाणी ते एक हिप होप ट्रैक देख्या जाओगा चौत्था गाना है आईसर मैसी जिसमें ये परूफ का म्यूजिक है ये तो थे चार गाने इसके बाद गुलजार नईस आलबम का पोस्टर भी शेयर करया है जिसमें टोटल पाच गाने देखे गई है मतलब के एक गाना इब सर्प्राइज राख्या गया ह उसका नाम रिविल ना करया है बस न्यू बताया गया है कि इस गाने में भी दा किड का म्यूजिक है इब इन पाच गाने में तै पहले गाने किलम की रिलीजिंग डेट दरी गई है 23 मारच और फिर थोड़े थोड़े इंटरवल पर एक कमिने के बीतर बाकी ये गाने भी र और एकसाइट करेगी जो कि या है कि यो माफियो सो चैप्टर वन है ये और चैप्टर आन का अंदाजा भी लाया जाव है जिसमें इससे तर रिलेटिड और गाने भी देखे जावगी अगर थम ने ट्रेलर देख्या है तो थारी इस अलबम की बाट किसी है कमेंट मा गुल